नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PJ LAKSHYA CLASSES और पीजे वैकेंसी आपके इस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, वीडियो में बात करेंगे राजस्थान सीएचओ भर्ती अपडेट को जो है उसको लेकर। रिजल्ट वर्सेस रद्द क्या होगा इस भर्ती का और कितनी जो है cut off जाएगी यदि रिजल्ट आता है तो, और तेरह तारीख का जो प्रदर्शन है उसके क्या मायने हैं। पूरी जानकारी के लिए आप वीडियो के साथ अंत तक बने रहे। साथ ही साथ चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को शेयर करें ताकि सभी लोगों के पास ये वीडियो पहुँच सके और जो तेरह तारीख का जो प्रदर्शन है उसको कुछ जो है इफेक्टिव बनाया जा सके। जी हाँ, सारे लोग जितने भी लोग वीडियो देख रहे हैं शेयर करें अपने दोस्तों के पास, जैसे किसी भी WhatsApp group, Telegram, Instagram, Facebook जो भी है आपके पास, जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है उस तक और उस पर जो है अपने दोस्तों तक पहुंचाएँ, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देखेंगे, उनको सारी चीज़ें समझ में आएगी। राजस्थान सीएचओ भर्ती अपडेट की बात करें, राजस्थान सीएचओ आप सभी को पता है कि 19 फरवरी को एग्जाम हुआ था, मतलब कह सकते हैं कि लगभग नौ से दस, नौ महीने हो, हो गए, यानी कि नौ महीने हो चुके हैं। आप सभी को पता है कि इस भर्ती से रिलेटेड अभी तक कोई खास न्यूज़ है नहीं। एसओजी में जो है कुछ चीज़ें दी गई थी पेपर लीक को लेकर, लेकिन एसओजी की तरफ से कोई रिस्पॉन्स ज़्यादा आया नहीं है। एसओजी यही कह रही है कि हमने बोर्ड को सौंप दिया, बोर्ड कह रहा है एसओजी जांच कर रही है। और क्या मतलब नौ महीने हो गए लोग और जो कैंडिडेट्स जिन्होंने एग्जाम दिया था वो इसी कन्फ्यूजन में है कि इसका रिजल्ट आएगा या रद्द होगी ये भर्ती। कहने का मतलब ये है कि घुमाया जा रहा है, लगातार कंफ्यूज किया जा रहा है नौ महीने से। ना तो सरकार इस पर कोई संज्ञान ले पाई, जो पूर्ववर्ती सरकार थी, अभी नई सरकार बन चुकी है और कहा जा सकता है कि सरकार का इस पर ज़्यादा जो है हैंडलिंग नहीं कर सकते, बोर्ड के अधीन है सारी चीज़ें। और एसओजी जो है उन्होंने अपना पल्ला झाड़ लिया कि हमने जो है बोर्ड को सारी चीज़ें दी। एसओजी ने रिपोर्ट दी है, उसके अनुसार देखा जाए तो उन्होंने पेपर लीक नहीं माना है। एसओजी ने ज़्यादातर देखा जाए तो पेपर को लीक नहीं माना है और बोर्ड भी जो है इसी मूड में है कि रिजल्ट निकाल दिया जाए। जो भी हो, ये भर्ती जल्दी से पूरी होनी चाहिए, हमारी तो यही मांग है, क्योंकि अस्सी हज़ार के सॉरी अस्सी हज़ार के आसपास लोगों ने एग्जाम दिया, वो सारे लोग इस भर्ती की तरफ एक टकटकी लगा कर देख रहे हैं कि क्या रिजल्ट आएगा, रद्द होगी, रिजल्ट आएगा, रद्द। अगर रिजल्ट आता है तो ये मैं बता सकता हूँ कि cut off जो है वो ज़्यादा नहीं जाएगी, क्योंकि इसमें जो है इस एग्ज़ाम के बाद दो बार नॉर्सेट हो चुकी है, इसके एस पी हो गया है, काफ़ी सारे एग्ज़ाम्स हो गए हैं, बहुत सारे लोग उधर सेलेक्ट हो गए जो टॉपर्स थे। तो कहा जा सकता है कि ज़्यादा तो cut off जाएगी नहीं और ज़्यादा लेवल पर पेपर यदि आउट हुआ है तो ऐसे पहले वैसे बोर्ड ने ये कहा था कि हम रिजल्ट की जांच कर रहे हैं, जो कि कोई रूल तो है नहीं रिजल्ट की जांच करना उसके बाद भर्ती का निर्णय लेना, लेकिन रिजल्ट की जांच कर रहे हैं उन्होंने बताया, उसको भी कुछ बाहर जो है बाहर नहीं आने दिया क्या चीज़ है रिजल्ट की। और मैं यह बता सकता हूँ कि आपको 68 या 70 के आसपास यदि cut off जाती है तो ज़्यादा पेपर आउट नहीं था, और 70 प्लस जाती है तो ज़्यादा पेपर आउट था, ठीक है। दूसरी बात, अब जो इंपॉर्टेंट बात यह तेरह तारीख का प्रदर्शन है अधीनस्थ board R S M S S B पर, वहाँ पर जो है आप बेरोजगारों के काफ़ी सारे नेता भी आ रहे हैं। तो आप सारे लोग जो रिजल्ट चाहते हो, रद्द चाहते हो, लेकिन इस भर्ती का कोई ना कोई निर्णय चाहते हो, वो सारे के सारे लोग उस दिन बोर्ड कार्यालय पर ज़रूर पहुँचे, बढ़िया शानदार प्रदर्शन करें। यदि आप ज़्यादा प्रदर्शन करेंगे, ज़्यादा संख्या में वहाँ जाएंगे तो इफेक्टिव होगा आपका प्रदर्शन और जो है आप लोगों को ये कहा जा सकता है कि कुछ न कुछ हल ज़रूर मिलेगा। मैं भी हम भी कोशिश कर रहे हैं हमारी टीम के साथ जो है हम वहाँ पहुँचे जयपुर अधीनस्थ बोर्ड कार्यालय पर प्रयास करेंगे आप सब लोगों की आवाज़ उठाने का और आप सब लोगों से वहाँ मिलने का प्रयास करेंगे। लेकिन देखते हैं कि क्या होता है। लेकिन आप सारे लोग जिन्होंने भी एग्जाम दिया है, एट्टी फोर थाउजेंड लोग हैं, उसमें से यदि एक दो परसेंट भी जाए तो बहुत बड़ी चीज़, एक परसेंट भी जाए ना तो भी बहुत बड़ी चीज़ है। वो सारे लोग वहाँ जाए आप और जो है बढ़िया सा प्रदर्शन करें और अपनी मांगों को वहाँ पर रखें। निश्चित तौर पर आपकी मांगों को सुना जाएगा और जो है जो भी निर्णय आएगा वो आपके पक्ष में आएगा। तो सारे लोग जो है जरूर जाएं। यही इस वीडियो का पर्पज़ था कि आप सारे लोग वहाँ पर जो है तेरह तारीख को अपने प्रदर्शन स्थल पर जरूर पहुँचे, जिससे कि आपकी इस भर्ती के बारे में जो है कोई न कोई निर्णय आ सके। और आगे बहुत सारे लोग कन्फ्यूज है, रिजल्ट वाले और रद्द वाले सारे के सारे, कि हम आगे पढ़ाई करें, क्या हमारा इसमें सिलेक्शन होगा कि नहीं होगा, क्या ये भर्ती दोबारा होगी। बहुत सारे लोग ये कन्फ्यूजन है कि क्या पढ़े, क्या सी एच ओ रद्द होगी तो वापस सी एच ओ का पढ़ना पड़ेगा, इसके अलावा रिजल्ट आ गया तो अभी सी एच ओ पढ़ेंगे तो अदर वैकेंसी हमारा नहीं हो पाएगा। तो जल्दी से जल्दी इस भर्ती को पूरा करना चाहिए सरकार और अधीनस्थ बोर्ड को। तो आप सारे लोग जो है तेरह तारीख को वहाँ पर जरूर पहुँचे और जो है अपना दमखम दिखाएं। मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो को लाइक और शेयर करने में कोई कंजूसी मत करना। सारे लोग अपने दोस्तों तक शेयर कर दो और बढ़िया सा कमेंट करो, आप क्या चाहते हैं, रिजल्ट चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much.